हेलो गाइस, फिर से एक नए वीडियो में स्वागत। आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर आपके पास Redmi, Xiaomi, Poco का कोई सा भी डिवाइस हो तो आप उसमें दूसरी रोम INSTALL कैसे कर सकते हो, मतलब कि दूसरा वर्जन कैसे आप डाल सकते हो। जैसे कि डिवाइस पुराना हो जाता है तो उसके लिए Xiaomi वगैरह जो भी है डिवाइस कंपनी उसमें अपडेट देना बंद कर लेती है। जैसे Xiaomi है, Redmi है, Poco, ये सब कुछ अलग अलग ब्रांड है। तीन साल तक अपडेट मिल जाते हैं आपको, तीन साल के बाद में अपडेट आना बिल्कुल बंद हो जाता है। तो आप दूसरी रोम कैसे डाल सकते हो, मतलब पोर्ट रोम हो गया, मतलब coustom rom बहुत सारी होती है डिवाइस के लिए। तो इससे क्या होता है, डिवाइस का परफॉर्मेंस वगैरह, सिक्योरिटी पैच वगैरह एकदम अच्छे से रहता है, मेंटेन रहता है, मतलब वर्जन अपग्रेड हो जाता है आपका, नए नए फीचर्स वगैरह, कैमरा क्वालिटी वगैरह जो भी है, बहुत सारे उसमें कस्टम फीचर्स आपको मिल जाते हैं न्यू रोम के अंदर। तो उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, डिवाइस का बूट लोडर अनलॉक करना होता है और ऑरेंज फॉक्स रिकवरी या पिच ब्लैक या T W R P recovery आपको INSTALL करनी होती है। उसके माध्यम से आप कोई सी भी रोम उसमें फ्लैश कर सकते हो जो भी आपके डिवाइस के लिए coustom rom बनी हुई है वो, ठीक है। अदर रोम नहीं करना है, जैसे कि आपको Redmi Note 5 Pro की रोम बनी हुई है तो आप Redmi के 20 या दूसरे में फ्लैश कर रहे हो तो ऐसा नहीं होता है। जो अपना डिवाइस है Redmi Note 5 Pro है तो Redmi Note 5 Pro का आप सर्च कर लेंगे गूगल्स पे, Redmi Note 5 Pro custom ROM MIUI या पिक्सल एक्सपीरियंस जो भी है इसके लिए बनी होगी वो आ जाएगी और फाइल आप जिप फाइल डाउनलोड करके फ्लैश कर सकते हो। तो उसके लिए सबसे पहले आपके अगर बूट लोडर अनलॉक है, ऑरेंज फॉक्स रिकवरी INSTALL है, अगर ये सब कुछ कैसे करना है उसका वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और वहां पे आप जाके boot loader unlock orange fox recovery install कर सकते हो। और 12.5 का वीडियो भी बना रखा है, वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ऑरेंज फॉक्स रिकवरी में जाना है, जैसे कि आपको रिबूट सिस्टम पर करना है और वॉल्यूम अप बटन को आपको प्रेस करके दबा के रखना है। इससे क्या होगा, डिवाइस ऑरेंज फॉक्स रिकवरी जो भी आप लेटेस्ट रिकवरी यूज कर रहे हो उसमें डिवाइस ऑन हो जाएगा, जैसे कि भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। मैंने प्रेस करके रखा है बटन्स, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो एकदम। जब ऑरेंज फॉक्स रिकवरी या पिच ब्लैक रिकवरी जो भी है उसमें आपका डिवाइस बूट हो जाए तो आपको सिंपल सी इसको बटन्स को आपको छोड़ देना है, ठीक है। तो ये आप देख सकते हो ऑरेंज फॉक्स रिकवरी में यूज करा हूं तो इसमें बूट होने लग गया मेरा डिवाइस, ये आप देख सकते हो आपके सामने है सब कुछ, ठीक है। अगर आप फर्स्ट बार कर रहे हो तो आपको डाटा डिलीट करना पड़ेगा, बाकी आप मतलब फर्स्ट बार नहीं कर रहे हो, पहले कर चुके हो तो आपको कोई दिक्कत नहीं। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे डिलीट के ऑप्शन पे जाना है आपको। यहाँ पे जहाँ पे आपको ऑप्शन दिख रहा है Dalvik cache system vendor data, जो ये आप ये ऑप्शन दिख रहे हैं पांच ऑप्शन, इनको आपको सबसे पहले सेलेक्ट करके स्वाइप टू वाइप कर देना इस तरह से, ये करना जरूरी है, ठीक है। अब इसके बाद में आपको क्या करना, जो भी आपने अपने डिवाइस के लिए रोम सेलेक्ट की है, डाउनलोड की है, मतलब जो भी आपके फोल्डर में पड़ी है, सिंपल सी उस फोल्डर में जाना है आपको, उस रोम को क्या करना, सिलेक्ट कर देना। जैसे मेरे एक्सेंडर के अंदर पड़ी है ये रोम, ठीक है, ये मैं फ्लैश करना चाह रहा हूँ, तो इसको मैं जैसे ही सिलेक्ट करूंगा सिंपल सी यहाँ पे स्वाइप टू INSTALL के ऑप्शन पर क्लिक कर दूंगा इस तरह से, ये आप यहाँ पे देख सकते हो। तो ये INSTALL होगी, INSTALL होने में कुछ टाइम लेता है, पाँच से छः मिनट का टाइम लेता है, ज़्यादा टाइम नहीं लेता है। अगर पिक्सल एक्सप्रेस रोम है तो वो जल्दी ही फ्लैश हो जाती है, अगर MIUI वगैरह की है तो उसमें थोड़ा सा टाइम लेता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो इस तरह से फ्लैशिंग स्टार्ट हो चुकी है। थोड़ा वीडियो को पॉज कर लेता हूँ क्योंकि वीडियो फिर लंबा बन जाएगा। जब तक यहाँ पे आएगा कंप्लीट मैं फिर वीडियो को वापस कंटिन्यू कर लेता हूँ। तो गाइज ये देख सकते हो फ्लैशिंग अब कंप्लीट हो गई है। इसके बाद में आपको सिंपल से क्या करना है, वाइप कैचे के ऊपर जाना है और यहाँ पे आपको स्वाइप टू वाइप के ऑप्शन क्लिक कर देना इस तरह से। तो इस तरह से हो जाएगा। उसके बाद में आपको सिंपल सी रिबूट सिस्टम के ऊपर क्लिक कर देना है। जो भी आप रोम फ्लैश कर रहे हो वो इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। ध्यान रखना बैटरी आपको 50% से ऊपर रखनी या 40% से आपको ऊपर रखनी है, क्योंकि जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस है इसमें थोड़ा सा टाइम लेता है, कम से कम पाँच छः मिनट या इससे कभी कभार ज़्यादा भी लग जाते हैं। तो बैटरी इसमें क्या ज़्यादा थोड़ा कंज्यूम करता है, तो बैटरी आपको हमेशा 50% या 40% से ऊपर ही रखनी है। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने इसके अंदर MIUI 12.5 की जो रिपैक रोम है वो मैं फ्लैश करने जा रहा हूँ। तो यहाँ पे यहाँ पे देख सकते हो फ्लैशिंग हो चुकी है। अब ये यहाँ पे बूट मेन्यू आ गया है, इसमें थोड़ा सा टाइम लेगा, आपको इसका मैं फर्स्ट सेटअप तक दिखा लेता हूँ। ठीक है, थोड़ा सा डिवाइस को रख लेता हूँ क्योंकि इसमें थोड़ा टाइम लेगा इंस्टॉलेशन में। तो गाइस जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो रोम इंस्टॉल हो चुकी है 12.5 की जो मैंने की थी। अब यहाँ पे आप देख सकते हो फर्स्ट सेटअप आ चुका है। अब आप इस सेटअप को इस तरह से कंप्लीट वगैरह करके 12.5 या 12.13 जो भी रोम आप फ्लैश कर रहे हो उसका मजा ले सकते हो। तो गाइज वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं इस तरह के कस्टम रोम के रिगार्डिंग और एंड्रॉइड डिवाइस के टिप्स एंड ट्रिक के रिगार्डिंग में वीडियो बनाता रहता हूँ। तो चलो गाइज मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक जय हिंद जय भारत वंदे मातरम।